Hello everyone, I welcome you to Schoolzy, India's first online school. मेरा नाम है अमृत कौर पिलानिया एंड कंटिन्यू करेंगे class 8th Science का चैप्टर 1। हमने क्या किया था, सोइंग तक कर लिया था, बीज बोने की जो प्रोसेस होती है, लेकिन उसमें क्या-क्या टूल्स यूज़ होते हैं वो नहीं किए थे। सो ट्रेडिशनल टूल से स्टार्ट करते हैं जो काफ़ी सालों से यूज़ होते आ रहे हैं टूल्स सीड सो करने के लिए। वो फनल टाइप होते हैं, देखिए इस तरह से। जैसे ये जो बैल है, इनसे ये जो हमारा प्लो बंधा हुआ है, इस प्लो के साथ साथ एक फनल होता है, इस तरीके का एक स्ट्रक्चर होता है जिसमें नीचे एक पाइप कनेक्ट, कनेक्टेड होता है। वो, अ, ये जो स्ट्रक्चर है ये इस प्लो के साथ साथ बांध दिया जाता है और जैसे जैसे ये बैल आगे मूव करते हैं, ये मिट्टी खोदते हुए आगे मूव कर रहे हैं एंड साथ साथ इस फनल में किसान सीड डालता रहता है। तो वो जो खोदी हुई जगह है वहाँ पे एक एक बीज ये डालता हुआ चलता है। This is the traditional method, traditional method of sowing, okay. लेकिन आज के दिन सीड ड्रिल यूज होने लगी है। सीड ड्रिल क्या है? ये सीड ड्रिल है, देख लीजिए, यहाँ से ये खोदती हुई जा रही है, आगे वाली जो चीज़ है यहाँ से सीड आके नीचे गिरेगा और ये उसको कवर करती हुई जाएगी। ये एक मशीन है जो ट्रैक्टर से अटैच हो जाती है। इसका ये जो आगे वाली लेयर है ब्लेड्स की, ये मिट्टी को खोदेगी। ये जो बीच में एक पाइप है, यहाँ से सीड नीचे गिरेगा और ये जो पीछे वाली लेयर है ब्लेड्स की, ये उस सीड को मिट्टी से दोबारा कवर कर देंगे। सो इस तरह से आज के दिन मॉडर्न तरीके से बिना ज़्यादा एफर्ट के सीड्स सो किए जाते हैं। This sows the seed uniformly at equal distance, बिल्कुल इक्वल डिस्टेंस पे ये सीड्स को सो, सो करते हैं और बिल्कुल इक्वल डेप्थ पे सो करते हैं। It ensures that seeds get covered by the soil after sowing. This protects seed by, from being eaten by the birds. बहुत सारी चिड़ियाएं हैं ना ऐसे खेतों में आती हैं, इसीलिए उनके लिए ना ऐसे स्केयर क्रो लगा के रखते हैं किसान। क्या कहते हैं उनको? स्केयर क्रो। ऐसे मतलब घास फूस के बना के और उनको डंडों पे टांग के उसमें अंदर कपड़ों में घास फूस भर देते हैं और ऊपर एक मटका भर-, बना देते हैं जिसपे एक फेस बना हुआ होता है। इस टाइप के इक्विपमेंट्स को किसान जो है खेत में खड़ा कर देते हैं ताकि जो चिड़िया वगैरह है वो ये सोचे कि यहाँ पे तो किसान खड़ा है, यहाँ पे नहीं आना। लेकिन वो चिड़ियाएँ क्या करती हैं, फिर भी मौका देख के कोई भी अगर बीज उन्हें ऊपर के ऊपर दिख जाए फील्ड में, उसको उठा के ले जाती हैं। तो हमारा क्या हुआ, हमारा तो फ्यूचर में एक क्रॉप का उगने का, एक प्लांट के उगने की प्रोबेबिलिटी कम हो गई ना। इसीलिए सीड ड्रिल साथ के साथ उस सीड को ढक देता है। अभी, अभी हमने पढ़ा था ना कि ये वाली जो लेयर है ब्लेड्स की, ये खोदती है, बीच में सीड आएगा और पीछे वाली लेयर उस सीड को ढक देती है मिट्टी से। Sowing by using a seed, seed drill saves time and labour. इससे क्या होता है, मजदूरी बचती है, पैसा बचता है, टाइम बचता है।
Seeds of a few plants such as paddy are first grown in a nursery. जो जैसे चावल वगैरह है ना, उसके सीड्स को पहले किसी एक्सटर्नल एक जगह पे उगाया जाता है, फिर वो ना ऐसे एक, एक ही जगह पे बहुत सारे बीज डाल के उनसे जब काफ़ी सारे पौधे एक साथ उग, उग जाते हैं ना, फिर उन पौधों को एक एक करके थोड़े थोड़े डिस्टेंस पे बोया जाता है। आप देखना चावल की खेती ऐसे ही होती है हमेशा। Appropriate distance between the seeds is necessary to avoid overcrowding. कि देखिए कि ये जो अगर हम एक प्लांट लगा रहे हैं, ये हमारे एक ज़मीन का टुकड़ा है, इस पे हमने एक प्लांट यहाँ लगा दिया, एक सीड यहाँ बो दिया, एक सीड यहाँ बो दिया, एक सीड यहाँ बो दिया। ज़रूरी है कि इनके बीच में कुछ डिस्टेंस हो। क्यों? क्योंकि इस सीड को ग्रो करने के लिए कम से कम इतनी मिट्टी का न्यूट्रिशन चाहिए। अगर हमने ओवर क्राउडिंग कर दी, यानी हमने यहाँ पे, यहाँ पे, यहाँ पे, यहाँ पे हर जगह सीड्स लगा दिए, तो पौधे तो बहुत सारे ग्रो हो जाएँगे, लेकिन वो पौधे सभी वीक होंगे, उन्हें न्यूट्रिशन नहीं मिलेगा, पोषण नहीं मिलेगा, कमज़ोर पौधे होंगे तो रिजल्ट अच्छा नहीं आएगा। This allows the plant to get sufficient sunlight, nutrient and water from the soil. At times, a few plants may have to be removed to prevent overcrowding. Adding manure and fertilizer. अब हमने क्या किया, हमने खेत को जोत दिया अच्छे से, उसमें हमने सीड बो दिया, पौधे उग रहे हैं छोटे-छोटे। अब उन्हें मैन्योर देना बहुत ज़रूरी है ताकि वो ग्रो कर पाएँ। जैसे छोटे बच्चों के लिए वो टीवी वाले कहते हैं ना, हॉर्लिक्स है सबसे ज़रूरी, कॉम्प्लान है सबसे ज़रूरी, इसी तरीके से हमारे पौधों के लिए मैन्योर है सबसे ज़रूरी, फर्टिलाइज़र है सबसे ज़रूरी। Substances which are added to the soil in the form of nutrients for the healthy growth of plants are called manure and fertilizer. बहुत सारा ऐसा सामान होता है जो हम प्लांट्स को पोषण प्रदान करने के लिए मिट्टी में ऐड करते हैं, उनको हम कहते हैं मैन्योर या फिर फर्टिलाइज़र। मैन्योर अगर वो नेचुरली आया है तो मान लीजिए हमने गाय का गोबर डाल दिया, वो मैन्योर है, ठीक है। किचन वेस्ट हमने डाल दिया, कोई भी छिलके वगैरह हैं वो डाल दिए, वो मैन्योर है। और अगर हम उसी की जगह पे केमिकल डाल रहे हैं तो वो हो जाएँगे हमारे fertiliser if you are adding chemicals. Soil supplies mineral nutrients to the crop plants. These nutrients are essential for the growth of plants. In certain areas, farmers grow crop after crop in the same field. The field is never left uncultivated or fallow. Imagine what happens to the nutrients. एक के बाद एक एक ही खेत में फसल उगाए जा रहे हो। एक एकड़ ज़मीन है, उस पर अभी चार महीने की फसल उगी है, दो महीने का उसको रेस्ट मिला नहीं, फिर से फसल बो दी, दो महीने का फिर रेस्ट मिला नहीं, फिर से फसल बो दी। तो वो सारी फसलें क्या कर रही हैं, मिट्टी में से न्यूट्रिशन निकाल रही हैं। इतनी सारी फसलें एक साथ आप बोते जा रहे हो, बोते जा रहे हो, मिट्टी को सांस लेने का टाइम नहीं दे रहे हो आप, तो क्या होगा, मिट्टी जो ज़मीन है वो ख़राब हो जाएगी, उसमें अगली जो कुछ फसलें होंगी वो कमज़ोर पैदा होंगी। Continuous cultivation of crops makes the soil poor in nutrients. Therefore, farmers have to add manure to the Field to replenish the soil with nutrients, इसीलिए मैन्योर वगैरह ऐड करने की ज़रूरत होती है। This process is called manuring. Question आ जाए मैन्योरिंग क्या है? The process of adding manure to the field is called manuring. Okay, improper और insufficient manuring results in weak plants. अगर ढंग से मैन्योर नहीं डाला तो प्लांट्स कमजोर होंगे और हमारी रिजल्ट अच्छा नहीं आएगा। Manure is an organic substance obtained from the decomposition of plants and animal waste. Farmer dump plant and animal waste in pits at open places and allow it to decompose. The decomposition is caused by some microbes. मतलब वही है, किचन का सड़ा गला खाना एक जगह पे डाल देते हैं, वहाँ पे जब वो बिल्कुल ही गल जाता है तो उसको निकाल के अपने खेत में डा-, डाल देते हैं, वो होती है मैन्योर। और इसकी जगह पे लोग क्या करते हैं, कई बार केमिकल डाल देते हैं, फर्टिलाइजर, ठीक है। ये एक एग्जाम्पल है, मतलब एक एक्टिविटी है जिसमें आपको तीन अलग-अलग ग्लासेस में, अ, अलग-अलग टाइप के, अ, सप्लीमेंट डाल के प्लांट्स उगा के देखना है कि भाई एक में आपने थोड़ा गाय, गाय का गोबर डाल दिया, एक में आपने थोड़ा यूरिया डाल दिया और एक में आपने कुछ भी नहीं डाला, तो तीनों में ग्रोथ में कैसे कैसे फ़र्क आएगा कि क्या पता देखो ये जो है ना, ये जो सबसे ज़्यादा बढ़ रहा है ये यूरिया है, यूरिया वाला है, ये है ये काउ डंग वाला है, और ये है वो जिसमें कुछ भी नहीं डाला हमने। Fertilizers are chemicals which are rich in particular nutrients. How are they different from manure? Fertilizer में सिर्फ एक ही न्यूट्रिएंट होता है जो हमने डालना है। जैसे कि अगर हम कह रहे हैं कि नाइट्रोजन फर्टिलाइजर डाला है हमने, तो उसमें ज़्यादा इंपॉर्टेंटली नाइट्रोजन ही होगा, बाकी न्यूट्रिएंट्स वगैरह इतने ज़्यादा नहीं होंगे उसमें। ओके, लेकिन मैन्योर जब हम डालते हैं उसमें सभी न्यूट्रिएंट्स की थोड़ी-थोड़ी मात्रा होती है। Fertilizers are produced in factories. Some examples of fertilizers are urea, ammonium sulfate, superphosphate, potash, NPK, nitrogen, phosphorus, potassium. ठीक है, ये देखो एनपीके क्यों बोला है, नाइट्रोजन, पोट-, अ, फास्फोरस, पोटेशियम, एनपीपी क्यों नहीं बोला? क्योंकि सिंबल्स, नाइट्रोजन का सिंबल Science में एन है, फास्फोरस का सिंबल Science में पी है, लेकिन पोटेशियम का सिंबल Science में के है। के क्यों है? क्योंकि पोटेशियम का लैटिन में नाम है कैलियम। ओके, इससे थोड़ा इंटरेस्ट बैठ गया होगा। हम्म, कैलियम है इसका नाम लैटिन में। घर वालों को बताया करो भाई ऐसी ऐसी बातें, उनको भी पता चले बच्चे पढ़ रहे हैं। Use of fertilizer has helped farmers to get better yields of crops such as wheat, paddy, maize. मतलब हमारी जो रिजल्ट होता है क्रॉप का वो काफ़ी अच्छा आता है अगर हम फर्टिलाइज़र यूज़ करते हैं, लेकिन उसकी वजह से ज़मीन को बहुत नुकसान होता है। और अगर वही फर्टिलाइज़र पानी के साथ हमारे अंडरग्राउंड वाटर में जाके मिल जाते हैं तो वो पानी, नीचे का पानी पीने लायक नहीं रहता, तो वो हमारे लिए ओवरऑल अच्छे नहीं होते फर्टिलाइज़र, बुरे ही होते हैं, एनवायरनमेंट के लिए बहुत बुरे होते हैं। इसलिए कहते हैं कि मैन्योर यूज़ किया करो।
But excessive use of fertilizer has made the, has made the soil less fertile. Fertilizers have also become a source of water pollution. ठीक है, यही बात मैंने आपको बताई है। We have to substitute fertilizers with organic manure or leave the field uncultivated in between two crops. यानी दो फसलें उगाने के बीच का जो टाइम पीरियड होता है उसको थोड़ा बढ़ाना पड़ेगा। ऐसा ना हो कि चार महीने की अभी फसल उगाई है और दो महीने के बाद फिर से अगली फसल उगा दी, नहीं, बीच में साल डेढ़ साल का टाइम दो या फिर मेन्योर डालो, ऑर्गेनिक मेन्योर डालो। The use of manure improves soil texture as well as its water retaining capacity. Manure क्या करता है? सॉइल का कलर, कलर इंप्रूव करता है, पानी होल्डिंग कैपेसिटी इंप्रूव करता है और न्यूट्रिएंट्स भी रिप्लेनिश करता है, यानी रिटर्न करता है सॉइल को न्यूट्रिएंट्स। इसके अलावा क्रॉप रोटेशन कर सकते हैं हम। This can be done by growing different crops alternatively. कि एक ही टाइप की क्रॉप्स मत उगाओ, ऐसी क्रॉप्स उगाओ जिनको अलग-अलग तरह के न्यूट्रिएंट्स की आवश्यकता पड़ती है। फॉर एग्जाम्पल, एक टाइम पे आपने गेहूँ उगा दिया तो उसके बाद चावल मत उगाओ, क्योंकि दोनों में कार्बोहाइड्रेट ही होता है। ठीक है, दोनों में कार्बोहाइड्रेट होते हैं तो वो क्या करेंगे, ज़मीन से कार्बोहाइड्रेट वाले जो न्यूट्रिएंट्स हैं उन्हें सक कर लेंगे। इसकी जगह इनके बीच में एक बार दाल उगा दो, कोई पल्स उगा दो, उसको कार्बोहाइड्रेट की इतनी आवश्यकता नहीं होती, उसको प्रोटीन की आवश्यकता होती है। Okay, Earlier, farmers in northern India used to grow legumes as fodder in one season and wheat in the other. एक सीजन में वो कर लेते थे, दाल उगा लेते थे और दूसरे सीजन में वो व्हीट उगा लेते थे। इसकी वजह से ज़मीन जो है वो ठीक रहती थी। In the previous classes you have learned about rhizobium bacteria. पढ़ के आए हो ना, राइजोबियम बैक्टीरिया क्या था? जो लेग्यूम्स होती हैं, जो दालें होती हैं, उनकी जड़ों में रहने वाला एक बैक्टीरिया है जो उन दालों को नाइट्रोजन प्रोवाइड करता है। नाइट्रोजन प्रोवाइड करता है एक ऐसे फॉर्म में, एक ऐसी अवस्था में जिससे वो प्लांट्स एब्जॉर्ब कर सकते हैं। ठीक है, हवा से डायरेक्टली वो प्लांट्स नाइट्रोजन नहीं ले सकते। राइजोबियम हवा वाली जो नाइट्रोजन है उसे इस तरह से कन्वर्ट कर देता है कि प्लांट्स फिर उसे एब्जॉर्ब कर पाएँ। ये पूरा डिफरेंस है, इसे पढ़ लीजिएगा। फर्टिलाइज़र मैन मेड है, इनऑर्गेनिक है, मैन्योर नेचुरल है, ऑर्गेनिक है। फर्टिलाइज़र फैक्ट्रीज में बनता है, मैन्योर खेतों में तैयार होता है, किचन में तैयार होता है। फर्टिलाइज़र मिट्टी को कोई ह्यूमस प्रोवाइड नहीं करता, यानी फर्टिलाइज़र क्या है, वो एक केमिकल पानी की तरह आता है, वो ऐसे फैला देते हैं, छिड़क देते हैं। लेकिन जो मैन्योर है वो सड़ने के बाद ह्यूमस, एक ब्लैक कलर का सब्सटेंस प्रोवाइड करता है, जो पानी, अ, होल्डिंग कैपेसिटी जो है सॉइल की वाटर होल्डिंग कैपेसिटी को इम्प्रूव करता है। Fertilizer are very rich in plant nutrient like nitrogen, phosphorus. Manure थोड़े से कम रिच होते हैं ऐसे न्यूट्रिएंट्स में। ठीक है, ये पूरा डिफरेंस हो गया आपका मैन्योर के। लेकिन फर्टिलाइ-, क्या कहते हैं, बेनिफिट्स क्या क्या हैं, एडवांटेज क्या क्या है, वही है वाटर होल्डिंग कैपेसिटी इंक्रीज करता है, पानी रुकेगा, खेत में खड़ा होगा पानी अगर मैन्योर डाला है तो, अदरवाइज अदरवाइज क्या होगा, मिट्टी में से रिस के पानी अंडरग्राउंड वाटर में मिल जाएगा। It makes the soil porous due to which exchange of gases becomes easily. ये सभी आ, मतलब थोड़ा सा पोरोसिटी इंक्रीज करता है, यानी जो मिट्टी में छेद होते हैं ना उनको इंक्रीज कर देता है, जिसकी वजह से गैसियस एक्सचेंज बढ़ता है। फ्रेंडली माइक्रोब्स बढ़ाता है, क्योंकि मैन्योर को तो क्या खाएंगे, अर्थवॉर्म वगैरह भी खाएंगे और वो उनकी आबादी बढ़ेगी तो फार्मर के फ्रेंड है वो, फार्मर का भी फ़ायदा ही होगा। सॉइल टेक्सचर इंप्रूव करते हैं, कलर ऑफ सॉइल इंप्रूव करते हैं, ये सारे फ़ायदे हैं मैन्योर के। इरिगेशन वाला जो टॉपिक है वो अगली वीडियो में उठाएंगे, otherwise this video will become too lengthy and मिलते हैं अगली क्लास में, तब तक के लिए पढ़ लो थोड़ा। So this class was presented to you by Schoolzy, India's first online school. मेरा नाम है अमृत कौर पिलानिया एंड मिलेंगे अगली क्लास में, तब तक के लिए बाय बाय।